Pakistan में मंदिरों में तोड़फोड़ और अल्पसंख्यकों पर लगातार हो रहे अत्याचार के खिलाफ हिंदू समाज ने हल्ला बोल दिया है। इस दौरान Karachi में जमकर जय श्री राम और हर हर महादेव के नारे भी गूंजे हैं। रविवार को Karachi प्रेस क्लब के बाहर हुए इस प्रदर्शन में हिंदू समुदाय के अलावा भारी संख्या में सिख, ईसाई, पारसी और अन्य समाज के लोग भी शामिल हुए। प्रदर्शनकारियों के हाथों में भगवा झंडा भी लहरा रहा था। इतना ही नहीं, विरोध कर रहे लोगों के हाथों में तख्तियां भी थी जिस पर we want justice लिखा हुआ था। प्रदर्शन में Karachi के प्रसिद्ध हनुमान मंदिर के मुख्य पुजारी रामनाथ मिश्र महाराज भी शामिल थे। पुजारी जी ने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा कि रहीम यार खान में गुंडों द्वारा गणेश मंदिर में की गई तोड़फोड़ निंदनीय है। Pakistan में जिस तरह से इस्लाम धर्म के खिलाफ कोई बुरा कहता या करता है तो उसे सज़ाए मौत या उम्र कैद की सज़ा दी जाती है। उसी तरह से अल्पसंख्यकों के धार्मिक स्थलों का अपमान करने वाले लोगों को भी सज़ा मिलनी चाहिए। स्कूलों में भी बच्चों की किताबों में हिंदुओं के खिलाफ आपत्तिजनक बातें पढ़ाई जा रही हैं। इसी के चलते पुजारी जी ने कहा कि Pakistan में हिंदू और अल्पसंख्यकों के खिलाफ जुर्म और अत्याचार की इंतहा हो गई है। हमारी मांग है कि सरकार इस पर जल्द और सख्त एक्शन ले।
देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए हमारा channel Hind Bharat. Like, share and subscribe करना ना भूलें।